नशे का गड़ बन चुके जिले के अंतिम छोड़ देवलोध में नशे का कारुबार करने वाले तीन सौधागरों को देवलोध पुलस ने दशरा मदान में मौके पर धर दबोचा जिनके पास से 110 नग ओनरेक्स शरीफ जब्त किया गया है जिसका इस्तमाल यहां की युवा पीडी नशे की रूप में करती है आपको बता दे कि शैडोल पुलिस अदिक्षक अनिल सिंग कुश्वाहर के कड़े निर्देशा अनुसार एसपी प्रवीन पूरिया SGOP उमाकांती आर्मों की मार्ग दर्शन में S.I. वुझे सिंग के नेतरत्व में नशे के खिलाफ सक्ती से देवलोंद पुलिस द्वारा कारवाही की गई है और लगातार सभी अवैद कारुबार करने वालों के उपर पुलिस कड़ी से कड़ी कारवाही करती रहेगी नशे का गड़ बन चुके देवलोंद में नशे का कारुबार करने वाले तीन सौदागरों को मुगवीर की सूचना में देवलोंद पुलिस ने दशरा मैदान से मौके पर धर दबोचा है एसाई विजे सिंग द्वारा बताया गया है कि दो आरुपी उमेश तिवारी और उसका साथी शिफ बहाद्दूर साके जो कि सीधी जिले के चुरहट से नशे का जखीरा लेकर देवलोंद में पकड़े गए देवलोंद निवासी तीसरे आरुपी सोनेश दिवेदी को बेचने आये हुए थे जिन्हें मौके से 110 औरेक्स सिरफ के साथ गिरफतार करके 5 बटे 13 ड्रग कंट्रोल एक्ट 188 आईपीसी के तहट कारवाही की गई है इस कारवाही में ASI एसान खान, सुशील तिवारी, आरक्षक रियास खान, चत्रुगन सिंग, विनोत तिवारी भी शामिल रहे क्या यह मामला उनक से अपने जो कारवाही हुई है आपका उनक से सुचना मेरी थी इस दर्साइदा ग्रावन को पर नर्माट रहे का यहां पर कुछ लोग अवेद अशीली दभाव का ख्रेक प्रेक्षक रहे हुई है इस सुचना पर लोगों स्टार के साथ आए के मांत अब दविस्टी है अब पर सुनेज दुवेरी जुकी इस दर्साइदा रहने वाला है और उसके दो साथ ही उमेज टिवारी और सिबाद साकेद यह और रिक्स कप सी रपकर प्रेक्र करते हुए है इनके पास इनका कपजे से इस सुचना सी कप सी रपाराव हो थे के इनके बताया गया है कि पहले वी एक बार यह कब सी रफ लाटे यहां पर बिक्री कर चुके है बसे एक बार में उसे कार किया है